गल्फ़ कंट्रीज़ के value added tax या vat की बात करें तो इसका साइकिल किस तरह से होता है, मैन्युफैक्चरर या प्रोड्यूसर से लेके एंड कंज्यूमर तक टैक्स की कैलकुलेशन किस तरह से होगी, एंड कंज्यूमर पे ये बर्डन किस तरह से ट्रांसफ़र होगा, इनपुट टैक्स आउटपुट टैक्स को समझना, इनके लेजर्स को समझना, लेजर्स को देखते हुए नेट vat पेएबल की कैलकुलेशन करना, फिर accounting treatment, accounting entries, purchases, sales, VAT return की कैलकुलेशन और फिर जब पेमेंट होगी तो क्या एंट्रीज होंगी। ये सारा कुछ समझना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप गल्फ़ कंट्रीज़ में एज एन अकाउंटेंट काम करना चाहते हैं। तो इस सेशन में हम ये सारा कुछ समझेंगे, बहुत वैल्यूबल होगा आपके लिए ये सेशन। तो स्टार्ट करते हैं। Welcome to the session. आज के सेशन में हम ये कवर करेंगे गल्फ़ कंट्रीज़ के value added tax की बात करें तो इसका साइकिल क्या है, प्रोड्यूसर से लेके डिस्ट्रीब्यूटर, होलसेलर, रिटेलर और एंड कंज्यूमर तक ये किस तरह से ट्रांसफ़र होता है, कौन सा रिकॉर्ड मेंटेन करना मैंडेटरी है, सेल्स इनवॉइस का फॉर्मेट क्या होना चाहिए, इसमें किन किन बातों का ख्याल रखना है, इनपुट वर्सेस आउटपुट टैक्स को समझेंगे कि अगर सेल्स होती हैं, परचेजेज होती हैं या कोई एक्सपेंसेस होते हैं तो वहाँ पे output tax and input tax की कैलकुलेशन किस तरह से होनी है। आउटपुट टैक्स का, इनपुट टैक्स का हमारा सिस्टम जनरेटेड Accounting Software से जनरेटेड हमारे पास लेजर्स अवेलेबल हैं, इन दोनों लेजर्स को समझ भी लेंगे और इससे हम vat रिटर्न की कैलकुलेशन करेंगे जिसमें आउटपुट टैक्स और इनपुट टैक्स और net payable for VAT particularly जो भी हमारा पीरियड है उसको हम देखेंगे कि नेट पेएबल vat कितना बनता है। जब हम ये कैलकुलेट कर लेंगे तो उसके बाद हम अकाउंटिंग ट्रीटमेंट्स की तरफ मूव करेंगे और स्टार्ट से देखेंगे कि अगर परचेजेस होती हैं तो फिर यहाँ पे vat की कैलकुलेशन किस तरह से होगी, एंट्रीज़ क्या होंगी। इसी तरह सेल्स में मूव करेंगे तो फिर एंट्रीज़ क्या बनेंगी vat को लेके, vat रिटर्न को रिकॉर्ड करेंगे और जब पेमेंट करनी है तो फिर क्या एंट्रीज़ होंगी। ये सारा प्रोसेस हम समझने जा रहे हैं। देखें, अगर आप गल्फ़ कंट्रीज़ मूव करना चाहते हैं या बाहर काम करना चाहते हैं तो ये समझना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये आपको शीट मिल जाएगी और डिस्क्रिप्शन में आपको डिटेल्स मिल जाएंगी, बस आपने कांटेक्ट करना है और फ्री ऑफ कॉस्ट आपके साथ ये सारी जो फाइल है ये शेयर कर दी जाएगी। So nothing to be worried about. अभी हम बात कर लें जी, अगर गल्फ़ कंट्रीज़ की बात करें ना, जिस तरह से पाकिस्तान है, पाकिस्तान या इंडिया में है जी 18% सेल्स टैक्स है, ठीक है। इसी तरह से अगर हम जीसीसी गल्फ़ कंट्रीज़ की बात करें तो यहाँ पे जो value added tax है, vat है, वो 5% है, ठीक है जी। तो 5% यहाँ पे vat की कैलकुलेशन करते हैं। अगर हम गल्फ़ कंट्रीज़ की बात करें तो इसके छः मेंबर स्टेट हैं, जिसमें से चार में तो vat इम्प्लीमेंट हो चुका है, सऊदी अरेबिया, दुबई, यूएई जिसे कहते हैं आप, ओमान, बहरीन। अभी कतर में हो रहा है और कुवैत में बाद में होगा। तो यहाँ पे आपके पास काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ निकलती हैं जब vat की इम्प्लीमेंटेशन होती है, फिर पाकिस्तान, इंडिया से काफ़ी लोगों को हायर किया जाता है। तो यहाँ पे फिज़िकली आप वहाँ पे मूव करना चाहें या बीपीओ ऑफिस में काम करना चाहें अपने मुल्क में रहते हुए, तो आपके पास काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं। तो स्टार्ट करते हैं सेशन को, काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल होगा। देखें जी, अगर हम value added tax की बात करें तो 5% जिस तरह मैंने आपको पहले बताया, हम यहाँ पे बात करते हैं सबसे पहले प्रोड्यूसर की। प्रोड्यूसर या मैन्युफैक्चरर ने चीज़ें बनाई, आगे उसने डिस्ट्रीब्यूटर को ट्रांसफ़र की, होलसेलर के पास आई, रिटेलर के पास आई, और यहाँ पे आप हैं जी मिस्टर ए बी सी जिन्होंने चीज़ें ये ख़रीद ली। तो यहाँ पे हम देख लेंगे कि जो जो vat की आगे ट्रांसफरेबिलिटी है किस तरह से ट्रांसफ़र हो रहा है। अच्छा, सबसे पहले हम ये देखते हैं जी जो प्रोड्यूसर है ना उसने कुछ गुड्स बनाई एक हज़ार ए ई डी की, ठीक है। इसके ऊपर five percent tax F two करें तो यहाँ पे देखें बिफोर टैक्स पे फाइव परसेंट लगाया और यहाँ पे प्राइस पहले क्या आई ग्रॉस वैल्यू आ रही है, उसके बाद ये आफ्टर vat की कैलकुलेशन यहाँ पे आ रही है। ये सिंपल सी बात है, आपको ये शीट मिल भी जाएगी, ठीक है जी। इसी तरह से प्रोड्यूसर ने डिस्ट्रीब्यूटर को ये सेल की एक हज़ार पचास ए ई डी में, समझिएगा, ठीक है। अभी उसने अपना यहाँ पे प्रॉफिट मार्जिन ऐड किया एक हज़ार पचहत्तर की लेट से उसने आगे होलसेलर को बेची, फिर फाइव परसेंट की कैलकुलेशन हो गई और ये वैल्यू स्टार्ट में चली सी एक हज़ार से और अभी ग्यारह सौ उनतीस की हो गई है टैक्सेस को मिला के। होल सेलर ने अपना यहाँ पे ऐड किया प्रॉफिट, उसने लाइक ग्यारह पैंतालीस ए ई डी के आगे बेची रिटेलर को, और फिफ्टी सेवन का यहाँ पे टैक्स की कैलकुलेशन हुई और बारह सौ दो ए ई डी की ये गुड्स हो गई। अभी इसी होल सेलर ने रिटेलर को बारह सौ दो की बेची और रिटेलर ने अपना यहाँ पे प्रॉफिट मार्जिन ऐड किया बारह सौ पच्चीस रुपये का, इसने अपना वैल्यू इसकी बनी बिफोर टैक्स और आफ्टर टैक्स क्या वैल्यू बन गई बारह छियासी ए ई डी। क्लियर हो गया, वन टू एट सिक्स। अच्छा, ये अभी एंड यूज़र यहाँ पे जो है ना, एंड कंज्यूमर जो है उसने यहाँ पे इन चीज़ों को परचेज़ किया, सही हो गया। अब यहाँ पे बात ये है कि ये जो सारा टैक्स है ये एंड एंड कंज्यूमर ने कितनी वैल्यू का परचेज़ किया, वन टू एट सिक्स, ठीक है। और यहाँ पे ये जो सारा है ये टैक्स है ये कितना बन रहा है जी, मैं यहाँ पे अगर फॉर्मूला लगाऊँ, सॉरी, ये दो सौ बाईस पॉइंट टू फाइव बनता है ना, ये two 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 point two five A D जो है वो एंड कंज्यूमर ही पे करेगा। यहाँ पे अगर प्रोड्यूसर था उसने यहाँ पे vat जो है वो ट्रांसफ़र कर दिया डिस्ट्रीब्यूटर के पास, डिस्ट्रीब्यूटर ने आगे होल सेलर को ट्रांसफ़र किया, होल सेलर ने रिटेलर को, रिटेलर ने सारा का सारा जो है ना वो एंड कंज्यूमर पे ट्रांसफ़र कर दिया, ठीक है। अगर हम ओवरऑल ओवरऑल बात करें, मिसाल के तौर पे अभी प्रोड्यूसर है तो इसने क्या किया, लेट से डिस्ट्रीब्यूटर इसने पचास का किया और इन दोनों का डिफरेंस ले लें आप तो आपको आइडिया हो जाएगा, equal to this minus this is equal to this minus ये ये वाला जो है ना, ये चेन में प्रोड्यूसर, डिस्ट्रीब्यूटर, होलसेलर, रिटेलर ने यहाँ पे ये टैक्सेस पे किए हैं, ठीक है। लेकिन ये वाले जो टैक्सेस हैं अल्टीमेटली एंड यूज़र पे मार्जिन के थ्रू वो ट्रांसफ़र हो चुके हैं हमें। समझ आ गई बात आपको?
इस तरह से ये साइकिल चलता है। साइकिल समझ आ गया, टैक्स रेट समझ आ गई, डिस्ट्रीब्यूटर से लेके जो रिटेलर है वहाँ तक किस तरह से ये सारा ट्रांसफरेबल हो रहा है, समझ आ गई बात। आगे बात कर लेते हैं जी कौन सा रिकॉर्ड मेंटेन करना मैंडेटरी है। देखिए सबसे पहले तो सेल्स इनवॉइस, इसको सेल्स टैक्स इनवॉइस भी कहते हैं, इसकी रिकॉर्ड कीपिंग Accounting Software में भी ज़रूरी है और साथ आपने क्या करना है, इसकी हार्ड कॉपी भी फाइल में मेंटेन करनी है। क्रेडिट नोट, क्या मतलब? क्रेडिट नोट के अगर कोई सेल्स रिटर्न्स हुई हैं तो इसकी भी आपने एंट्रीज करनी है अकाउंटिंग सिस्टम में, इसको आपने रिकॉर्ड करना है और साथ इसको आपने जो इसका डॉक्यूमेंट होगा उसको फाइल करना है अपने पास। जो किस किसी, किसी किस्म के एक्सपेंसेस हैं, परचेजेस हैं, बिल्स हैं, उनको आपने रिकॉर्ड भी करना है और अपने पास फिजिकली भी आपने मेंटेन करना है उसका रिकॉर्ड, जो उसके हार्ड फॉर्म्स होंगी, और ये भी चेक करना है कि सारी अप्रूवल्स एंड ऑथोराइजेशन हो चुके हैं या नहीं हो चुके। डेबिट नोट, जो आप अपने जो सप्लायर है अगर उसको रिटर्न्स करते हैं तो उसका भी उसी तरह से रिकॉर्ड मेंटेन होगा जिस तरह से क्रेडिट नोट का हो रहा है। डिलीवरी चलान्स का आपको पता होगा कि डिलीवरी के प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स होते हैं, वो आपने मेंटेन करना है। और अगर कोई इंपोर्ट्स हो रही हैं तो फिर bill of entry for import of goods भी आपने ये वाले डॉक्यूमेंट्स जो है ना ये आपने मेंटेन करने हैं। क्लियर जी? आगे बढ़ते हैं जी सेल्स इनवॉइस फॉर्मेट की तरफ। सबसे पहले मैं आपको फॉर्मेट दिखा दूं एक बार कि यहाँ पे मैंने फॉर्मेट आपको ये शो भी करवा दिया। अभी इसी फॉर्मेट को पहले हम समझ लेते हैं, फिर हम इस फॉर्मेट पे दोबारा आते हैं। अच्छा देखिए जी, सबसे पहले जो टाइटल होगा वो टैक्स इनवॉइस का होगा। सेल्स टैक्स इनवॉइस भी हो सकती है, टैक्स इनवॉइस भी हो सकती है। ये हम प्रॉपर सेल्स इनवॉइस फॉर्मेट की बात कर रहे हैं। इसके ऊपर इनवॉइस नंबर होना चाहिए चाहिए जो कि सीरियली नंबर्ड हो। इनवॉइस इशू डेट होनी चाहिए, ड्यू डेट भी यहाँ पे होनी चाहिए, साथ issue date with due date, या आप यहाँ पे लिख लें आप ड्यू डेट, ठीक है। उसके बाद name, address, registration number of seller and buyer, दोनों का रजिस्ट्रेशन नंबर, एड्रेस, नेम यहाँ पे ये होना चाहिए। Details of goods and services, जो भी उनकी टर्म्स एंड कंडीशंस हैं उन, उनकी डिटेल्स होनी चाहिए। और ये इंपॉर्टेंट है, सबसे इम्पोर्टेंट ये बात है। वैसे तो सारी इंपॉर्टेंट है लेकिन ये बाकायदा लॉ में लिखा हुआ है, जो ये जीसीसी का लॉ है ना, जो एग्रीमेंट है छः कंट्रीज़ का आपस में, वहाँ पे लिखा हुआ है। पहले आप क्या करेंगे, ग्रॉस अमाउंट अलहदा से लिखेंगे, फिर vat की अमाउंट कैलकुलेट करेंगे और फिर लिखेंगे net amount inclusive of VAT, ठीक है। ये लॉ की मैं आपको बातें बता रहा हूँ यहाँ पे। आगे जी input tax versus output tax की बात करते हैं, उससे पहले ये फॉर्मेट देख लेते हैं। अच्छा ये अगर फॉर्मेट देखें आप, सबसे पहले कस्टमर आ रहा है, यहाँ पे ये देखें, ये एड्रेस सेल्स टैक्स इनवॉइस आ गया, invoice number, date, NTN, registration number, city, address, vendor, supplier, company, quantity आ रही है, डिस्क्रिप्शन, यूनिट प्राइस, एक्सक्लूसिव। ये सेल्स टैक्स का मतलब वही आप समझे कि value added tax की बात हो रही है, सेल इंक्लूसिव। और ये फिर यहाँ पे भी है total sales tax, total value inclusive, verified and authorization. ये इस तरह से इसका फॉर्मेट होगा, ये सिंपल सा फॉर्मेट है, इससे ज़्यादा चीज़ें भी हो सकती हैं लेकिन ये चीज़ें होना ज़रूरी हैं, ठीक है जी। चलें अभी हम input tax versus output tax को समझने लगे हैं। मिसाल के तौर पे सेल्स होती हैं और फिफ्टीन थाउजेंड ए की सेल्स करता है, ठीक है। जो एंटिटी है वो पंद्रह हज़ार ए की सेल्स करती है। ये मैंने फार्मूलाज लगाए हुए हैं, nothing to be worried about, बड़े सिंपल से फार्मूलाज हैं, ये आपको शीट मिल जाएगी। सबसे पहले एफ टू करें तो यहाँ पे क्या हुआ कि ग्रॉस अमाउंट पे फाइव परसेंट हमने कैलकुलेट किया। और समझ लीजिएगा जब भी आप सेल्स कर रहे होंगे, सेल्स में क्या करेंगे, किसी अग, अगली पार्टी को सेल्स करेंगे ना, तो वहाँ उससे आप जो टैक्स है वो चार्ज करेंगे, गवर्नमेंट के बिहाफ पे, अथॉरिटीज़ के बिहाफ पे आप वो कलेक्ट करेंगे। लाइक सात सौ पचास ए ई डी आपने कलेक्ट किया, नेट अमाउंट बन गई पंद्रह सात सौ पचास। और इनपुट टैक्स जब आप कोई परचेजेस करेंगे या कोई एक्सपेंसेस करेंगे, जब आप खुद पे कर रहे होंगे, उसको इनपुट टैक्स कहा जाया जाएगा। क्लियर है? वैसे आपको पहले भी पता होगा। हम कहते हैं जी परचेजेस की इन्होंने नाइन थाउजेंड की, और यहाँ पे भी फाइव परसेंट का टैक्स लगा हुआ है। अभी तक हमारा जो आउटपुट टैक्स है वो सात सौ पचास बना और इनपुट टैक्स है वो चार सौ पचास बना, इसी तरह, ठीक है। और फ्यूल एक्सपेंसेस भी आए, सात सौ पचास ए डी के फ्यूल एक्सपेंसेस आ गए। क्लियर होगी जी बात। अगर हम यहाँ पे ये बात करें कि टोटल जो ग्रॉस अमाउंट थी वो थी चौबीस सात सौ पचास ए डी और जो नेट अमाउंट है वो हमारे पास बनी पच्चीस nine double eight. Output tax इन पे कितना कैलकुलेट कैलकुलेट हुआ सात सौ पचास का, इनपुट टैक्स कैलकुलेट हुआ फोर एटी एट का। इनपुट टैक्स का क्या मतलब, जो आपने पे किया, आपने कोई एक्सपेंसेस किए हैं तो वहाँ पे आपने vat पे किया है, या परचेजेस किए हैं तो आपने अगली पार्टी को vat पे किया है, ठीक है। और अगर आपने सेल्स की हैं तो सेल्स का क्या मतलब हुआ कि आपने अगली पार्टी से चार्ज किया, वो आउटपुट कंसीडर होगा। समझ आ गई बात आपको ये? चलें जी, हम आउटपुट टैक्स के लेजर पे चलते हैं, पहले इस लेजर को समझ लेते हैं। सबसे पहले एंटिटी का नाम आ रहा है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, एड्रेस यहाँ पे कोई भी लिख लें और कोई भी नहीं, जो कि मैंने तो हाइपोथेटिकली लिखा है ना। उसके बाद ये वाली जो रिपोर्ट है एक्चुअली ये सिस्टम जनरेटेड है, ठीक है। लेजर रिपोर्ट है आउटपुट टैक्स के लिए फर्स्ट जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी फोर से थर्टी फर्स्ट जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी फोर तक। सबसे पहले ओपनिंग बैलेंस आ रहा है, और अगर हम यहाँ पे आउटपुट टैक्स की बात कर रहे हैं तो ये अमाउंट डेबिट होगी या क्रेडिट होगी? क्रेडिट होगी ना, ठीक है। पहले ओपनिंग बैलेंस हमारे पास कोई नहीं, और यहाँ पे कम्युलेटिव जो है उसको एफ टू करेंगे तो आपको पता चल जाएगा मिसाल के तौर पे यहाँ पे कि opening balance plus credit minus debit, तो यहाँ पे इस तरह से ये बैलेंस चल रहा होगा। और लास्ट में हमारे पास जो कम्युलेटिव फिगर आ रही है लास्ट डे पे वो आ रही है five three five four output tax की। आउटपुट टैक्स का क्या मतलब? आउटपुट टैक्स का क्या मतलब कि हमने यहाँ पे ये चार्ज किया है। अगर हमने ये चार्ज किया है गवर्नमेंट के बिहाफ पे तो बताइए ये क्या बना भला, इसको हम क्या कहेंगे? ये हमारे पास चार्ट ऑफ अकाउंट्स में आएगी अदर करंट लाइबिलिटी। ठीक है जी, अंडरस्टैंडिंग हो गई जी। आगे चलते हैं इनपुट टैक्स। इनपुट टैक्स में भी वैसे ही होगा, डॉक्यूमेंट नंबर भी होगा। ये मैंने देखें यहाँ पे आप देखेंगे ना तो मैंने सेम डॉक्यूमेंट नंबर लिखे हैं, बस नीचे इसके बैक एंड पे डी एस एन लिख दिया है, लाइक डॉक्यूमेंट सीरियल नंबर, और यहाँ पे मैंने क्या कर दिया है J B number five double zero nine zero one. तो इससे नहीं कंफ्यूज होना कि ये यहाँ पे five double zero nine zero one क्यों आ रहा है और यही यहाँ पे क्यों आ रहा है, ये सिर्फ आपको समझाने के लिए, ठीक है। आगे ओपनिंग बैलेंस इसका ज़ीरो है जी, उसी तरह से इसका ये डेबिट अमाउंट बनेगी और लास्ट में अगर हम जाएंगे तो हमारे पास यहाँ पे ये आउट इनपुट टैक्स बना और इसको हम क्या कहेंगे, current other current asset, sir यहाँ पे मैं लिख देता हूँ। इनपुट टैक्स का क्या मतलब है जी? इनपुट टैक्स का मतलब बनता है कि जो आपने टैक्स पे किया, जो ऑर्गेनाइजेशन टैक्स पे कर रही है ना, उसकी एडजस्टमेंट होती है आउटपुट टैक्स के साथ, ठीक है। एक और मैं आपको बात बताता जाऊँ कि तीन लाख पचहत्तर हज़ार एक थ्रेशोल्ड है, तीन हज़ार पचहत्तर हज़ार ए ई डी। अगर हम सऊदी अरेबिया की बात करेंगे तो वहाँ पे सऊदी रियाल बन जाएंगे। तीन लाख पचहत्तर हज़ार अगर रेवेन्यू हो जाए तो मैंडेटरी है कि बंदा अपने आप को वैट रजिस्ट्रेशन अपनी करवाएगा, अपना टैक्स रजिस्ट्रेशन करवाएगा। और इसी का अगर हम हाफ कर लें, मल्टीप्लाई बाय पॉइंट फाइव, अगर ये बना लें तो यहाँ पे वो वॉलंटरी वॉलंटरली उसकी रजिस्ट्रेशन बनती है कि वो अगर अपने आप को रजिस्ट्रेशन करवाना चाहे तो करवा सकता है। अच्छा, एक और मैं इंटरव्यू की बात बता दूं आपको, टैक्स से तो सारे बचना चाहते हैं ना। तीन लाख पचहत्तर हज़ार पे रिक्वायरमेंट है कि आप अपने आप को रजिस्ट्रेशन करवाएंगे, अगर नहीं करवाएंगे तो फिर अथॉरिटीज़ आपके ऊपर पेनल्टीज़ और बाकी सारे काम कर लेंगी जो करना है। अगर हम one eighty seven five hundred इसके हाफ की बात करें तो यहाँ पे वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन होती है और काफ़ी लोग वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं। इसकी आप वजह बता सकते हैं क्यों कि वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन क्यों करवाना चाहिए? और बाज़ औक़ात तो ऐसे होता है कि बाकायदा एंटिटी ये कहती है कि फ़र्स्ट जनवरी दो हज़ार चौबीस पे उसने ये एप्लीकेशन फ़ाइल किया ना कि मुझे vat वॉलंटरी आप रजिस्ट्रेशन कर दें, तो वो कहती है कि आप मुझे ऐसे करें कि लेट से मुझे आप फर्स्ट दिसंबर से बैक एंड पे जो है ना आप मुझे रजिस्टर करें, एक महीना पहले ही आप रजिस्टर कर दें। एक मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, क्यों, वजह क्या बनती है, एक दो मिनट लें, समझें, सोचें, मैं आपको वैसे बता देता हूँ। यहाँ पे पॉज करके आपने अच्छी तरह दो तीन ऑप्शन अपने माइंड में बना लेने हैं। देखिए, ये सिर्फ और सिर्फ जो अपना इनपुट टैक्स है ना वो क्लेम करने के लिए। अभी मिसाल के तौर पे उसका इनपुट टैक्स कितना बनता है, यहाँ पे बनता है थ्री सिक्स एट फाइव, ये वो क्लेम करना चाहता है, इसीलिए वो कहता है कि भाई मुझे vat की रजिस्ट्रेशन कर, करवानी है अपनी वॉलेंट्री रजिस्ट्रेशन। और यहाँ पे आउटपुट टैक्स उसने ये देखे ना, आउटपुट टैक्स क्या हुआ, कि उसने यहाँ पे गवर्नमेंट के बिहाफ पे ये कलेक्ट कर लिया, तो यहाँ पे वो उसने जो पे किया ना इनपुट टैक्स, उसकी वो यहाँ पे क्या करवाना चाहता है, एडजस्टमेंट करवाना चाहता है कि उसको कम पे करना पड़े, लाइक उसको फ़ायदा हो जाए। समझ आ गई बात? ये इंटरव्यूज़ में एक से बात पूछी जाती है। आगे जी बात कर लेते हैं जी net value added tax payable. अच्छा एक काम करें आप, सबसे पहले आप इस फॉर्मेट को देखें कि ये फॉर्मेट आपको समझ आ रहा है कि क्या है फॉर्मेट जी, समझ आ रहा है आपको? यहाँ पे क्या बात हो रही है देखें जी। सबसे पहले यहाँ पे क्या मेंशनड है, यहाँ पे मेंशनड है जी amount, output tax, input tax. अभी हमारे पास आउटपुट टैक्स का भी लेजर अवेलेबल है और हमारे पास इनपुट टैक्स का भी लेजर अवेलेबल है। तो यहाँ पे हमने इसकी कैलकुलेशन कर लेनी है। क्या करेंगे, आउटपुट टैक्स यहाँ पे कौन सा लें, यहाँ पे लेजर पे आते हैं और यहाँ पे ये जो लास्ट वैल्यू बनती है फाइव थ्री फाइव फोर, यहाँ पे हमने आउटपुट टैक्स को उठा लिया। थोड़ा सा इसको जूम करता हूँ और इस यहाँ पे हम क्या करेंगे जी, इज इक्वल टू यहाँ पे इनपुट टैक्स को ले के आएंगे। इनपुट टैक्स ये लास्ट ये वाली जो हमारे पास आ रहा है। अब यहाँ पे आप ये देख लें कि आउटपुट टैक्स क्या मतलब उसने जो सेल्स के थ्रू, क्या मतलब सेल्स के थ्रू उसने जो चार्ज जो कलेक्ट किया है वो फाइव थ्री फाइव फोर बनता है। यहाँ पे मिसाल के तौर पे purchases and other expenses, expenses जो हैं उन पे उसने जो पे किया है, यहाँ पे उसने ये रिसीव किया, यहाँ पे पे किया, तो उनका जो डिफरेंस होगा वो net payable for January twenty four बनेगा। ये बात समझ आ गई यहाँ तक? दोबारा ज़रा आप यहाँ पे रिकैप करें, ये देखिए ज़रा क्लियर होगी, समझ अंडरस्टैंडिंग हो गई आपको। अभी हम बात करते हैं जी अकाउंटिंग ट्रीटमेंट की। अच्छा, अकाउंटेंट अकाउंटिंग की ट्रीटमेंट में सबसे पहले हम परचेजेस की बात करते हैं। यहाँ पे मैंने चार यहाँ पे आपके पास ये बनाई है। सबसे पहले रिकॉर्ड परचेज़ करना, सेल्स को रिकॉर्ड करना, vat रिटर्न को रिकॉर्ड करना एंड पेमेंट्स को रिकॉर्ड करना। ठीक है जी। सबसे यहाँ पे हमने परचेजेस की बात करते हैं तो क्या एंट्री बनती है जी परचेजेस की, बताइए। परचेजेस, परचेजेस के बाद यहाँ पे क्या होगा, इनपुट टैक्स होगा, ऐसे ही ना, आउटपुट टैक्स होगा या इनपुट टैक्स होगा, इनपुट इनपुट टैक्स होगा। और यहाँ पे अकाउंट्स पेएबल, अभी एंट्री करेंगे तो हमें क्लियर हो जाएगा। हम यहाँ पे एग्जांपल लगाते हैं कि जो यहाँ पे परचेजेस हो रही हैं फॉर एग्जांपल वो हो रही हैं टेन थाउजेंड की, एंटिटी ने टेन थाउजेंड की परचेजेस की हैं। ठीक है, अभी टेन थाउजेंड की जैसे ही परचेजेस की हैं तो यहाँ पे क्या होगा कि वैसे यहाँ पे फार्मूला मैंने लगाना चाहिए था, चलिए लगा देता हूँ। इसका क्या होगा कि फाइव परसेंट ये बनेगा टैक्स। यहाँ पे ये क्यों छोड़े इसे इग्नोर कर दें। परचेजेस की टेन थाउजेंड की, इसके ऊपर इनपुट टैक्स चार्ज हुआ कितना, फाइव हंड्रेड का, और यहाँ पे अकाउंट्स पेबल कितने में आए, is equal to this plus this. समझ आ गई बात? परचेजेस दस हज़ार की हुई, इनपुट टैक्स पाँच परसेंट लगा और अकाउंट्स पेबल हमारे कितने हो गए, दस पाँच सौ। और अकाउंट्स पेबल में क्या क्या होगा बताने की ज़रूरत है। चलें तो अकाउंटिंग ट्रीटमेंट की तरफ मूव करते हैं कि इसकी अकाउंटिंग एंट्रीज क्या बनेंगी। जिस तरह से यहाँ मैंने चार सेगमेंट्स बनाए हैं कि सबसे पहले परचेजेस को रिकॉर्ड करेंगे तो vat की क्या कैलकुलेशन होगी, उसी तरह से सेल्स की, फिर vat रिटर्न की कैलकुलेशन किस तरह से होगी एंड, एंड रिकॉर्ड किस तरह से मेंटेन करेंगे जब पेमेंट्स हो जाएंगी। ठीक है, एंट्रीज़ के साथ। परचेज़ की क्या एंट्री बनती है जी बताइए। परचेजेस को हम डेबिट करते हैं, साथ इनपुट टैक्स को भी डेबिट करते हैं क्योंकि परचेजेस के साथ इनपुट टैक्स लगता है। ठीक है, जब सेल्स की बात होगी तो वहाँ पे आउटपुट टैक्स आएगा। और क्रेडिट क्या करेंगे, अकाउंट्स पेबल को। ठीक है जी, अभी हम यहाँ पे एग्जांपल लेते हैं, अब मैंने फार्मूलाज लगाए हुए हैं, सब कुछ ऑटोमेटिकली कैलकुलेट हो जाएगा। परचेजेस हम समझते हैं कि अज्यूम करते हैं कि एंटिटी ने दस हज़ार की परचेजेस की। अभी ये एफ टू करें यहाँ पे पाँच सौ पे, यहाँ पे आप देख लें कि ये दस हज़ार पे पाँच परसेंट कैलकुलेट हुआ है, दस पाँच सौ बन गया और अकाउंट्स पेबल दस पाँच सौ में चला गया, ये एंट्री बन गई ना। ठीक है, इस तरह सेल्स की एंट्री क्या करेंगे, सबसे पहले क्या होगी, सेल्स की एंट्री होगी अकाउंट्स रिसीवेबल डेबिट करेंगे। ये एंट्रीज तो आपको आती है ना, ये अभी ना कहिएगा कि you know इनमें भी समझ नहीं आ रही आपको। अकाउंट्स रिसीवेबल और इसके बाद क्या होगा, यहाँ पे क्रेडिट करेंगे हम यहाँ पे सेल्स को और साथ ही क्रेडिट करेंगे हम आउटपुट टैक्स को। अभी देखिएगा आगे vat की कैलकुलेशन किस तरह से होगी। और यहाँ पे हम सेल्स कहते हैं, मिसाल के तौर पे एंटिटी ने सेल्स की फिफ्टीन थाउजेंड की। अभी ये देखिएगा फिफ्टीन थाउजेंड की सेल्स यहाँ पे मैंने क्रेडिट की हैं और एफ टू करें सात सौ पचास पे तो वही पाँच परसेंट लगा और यहाँ पे जो डेबिट है वो अमाउंट हो गई। अगर अकाउंट्स रिसीवेबल है तो ठीक है, अगर कैश सेल्स हुई हैं तो फिर कैश या बैंक को आप डेबिट कर सकते हैं। क्लियर होगी बात, समझ आ गई? अच्छा, आगे टू रिकॉर्ड vat रिटर्न की अगर बात करने से पहले मैं आपको ये क्लियर कर दूं कि ये जो value added tax है फॉर गल्फ़ कंट्रीज़, जिसमें दुबई, सऊदी अरेबिया, ओमान, बहरीन, अभी कुवैत में लगेगा, सॉरी कतर में लगेगा, फिर कुवैत में जाएगा। तो अगर आप ये प्रॉपर समझना चाहते हैं कि ये vat का सारे किस तरह से इसकी कैलकुलेशन होगी, एक कंप्लीट ट्रेनिंग प्रोग्राम, तो उसके लिए हमने for GCC for Gulf countries के अकाउंटेंट के लिए आ, हमने कंप्लीट ट्रेनिंग प्रोग्राम बनाया है, जिसमें vat भी है, जिसमें बुक कीपिंग भी है, Accounting Software भी हैं, Financial Statements भी हैं। तो वो आप ज़रूर ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी आपको डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप ज़रूर कांटेक्ट कर सकते हैं। आ, तो तरीक़ाकार हमारा यही होगा, जिस तरह से अभी अगर आपको ये समझ आ गई तो वो भी इंशाअल्लाह ताला आपको क्लियर हो जाएगी। तो रिकॉर्ड vat रिटर्न की अगर हम बात करें तो क्या होगा जी, सबसे पहले यहाँ पे हम आउटपुट टैक्स को लेके आएंगे, उसको हम डेबिट करेंगे, ठीक है, इनपुट टैक्स को क्रेडिट करेंगे और देखेंगे कि अमाउंट बाकी कितनी कितनी बनती है। आउटपुट टैक्स कहाँ से आएगा जी? ये आउटपुट टैक्स सात सौ पचास। इनपुट टैक्स कहाँ से आएगा? ये है जी इनपुट टैक्स पाँच सौ। अभी यहाँ पे क्या अमाउंट बनती है जी? ढाई सौ। ढाई सौ कहाँ पे जाएगी? ये जाएगी जी vat रिटर्न में। समझ आ गई बात? अच्छा, एक और बात समझिएगा, यहाँ से अगर हम सेल्स की बात करें तो आउटपुट टैक्स ओवरऑल सभी सेल्स की बात करें, और परचेजेस की बात करें तो इनपुट टैक्स ओवरऑल। ये जब हम यहाँ पे ये एंट्री करेंगे ना तो रिकॉर्ड vat रिटर्न, तो यहाँ पे ये नील हो जाएगा, इसका लेजर ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पे आप देख भी लें, एंट्री का इफेक्ट आपको नज़र आ रहा होगा। अच्छा, आगे हम इसकी रिकॉर्ड किस तरह से करेंगे जी? vat रिटर्न को हमने क्या किया था, क्रेडिट किया था, यहाँ पे हम इसको डेबिट करेंगे vat रिटर्न, ठीक है, और साथ ही हम यहाँ पे बैंक और कैश, ऐसे तो बैंक ही होता है, बैंक और कैश को क्रेडिट कर देंगे। ये वैल्यू आ गई जी यहाँ से, और ये क्रेडिट आ गई दो सौ पचास। समझ आ गई बात जी? तो इस तरह से हमारी ये सारा साइकिल चलेगा। अभी अगर हम बात करें तो हमने इस साइकिल को समझ लिया है। अगर कोई आपका क्वेश्चन हो तो आपने ज़रूर यहाँ पे कमेंट्स बॉक्स में पूछना है। बाकी एक क्वेश्चन मैं आपकी तरफ छोड़ के जा रहा हूँ, वो ये है कि यहाँ पे हमने फॉर एग्जांपल परचेजेस की जो बात की है, पीरियोडिकल या परपेचुअल, ये भी आपने बताना है। अगर ये पीरियोडिकल है तो परपेचुअल क्या होगा, परपेचुअल है तो पीरियोडिकल का क्या होगा, तो ये आपने यहाँ पे सारा बताना है। अगर आपको फिर भी नहीं समझ आती तो मैं इसके ऊपर सेपरेट से एक सेशन रिकॉर्ड कर दूंगा, इन्वेंट्री को लेके, परचेज को लेके, पीरियोडिकल और परपेचुअल सिस्टम से, ठीक है। तो अपना ख्याल रखिएगा। अगर आपको ये ट्यूटोरियल अच्छा लगा है तो हमारे चैनल को आपने ज़रूर सब्सक्राइब करना है और ट्रेनिंग प्रोग्राम को आप ज्वाइन कीजिएगा। अगर आप बाहर काम करना चाहते हैं या पाकिस्तान में रह के बी पी ओ ऑफिस में काम करना चाहते हैं बाहर के कंट्रीज़ के लिए, तो आपके लिए ये काफ़ी वैल्यूएबल होगा जी। ठीक है जी, थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़, ख्याल रखिएगा अपना।